हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका the exam tutor में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे चंडीगढ़ में जो टीजीटी की 303 वैकेंसी निकली है उसके बारे में। काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है और इसमें अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग अलग वैकेंसी निकली हुई है। इसमें से जो साइंस मेडिकल की वैकेंसी है उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को भी हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए इससे पहले इस वैकेंसी के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। Chandigarh TGT रिक्रूटमेंट 2024, इसकी कंडक्टिंग बॉडी है education department of Chandigarh. Post कितनी है? 303 वैकेंसी निकली है। और जो पोस्ट है यानी कि कौन सी पोस्ट के लिए ये वैकेंसी निकली है, तो टीजीटी के लिए यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए। मोड ऑफ एप्लीकेशन क्या होगा? ऑनलाइन, यानी कि आप ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं। और जॉब लोकेशन क्या रहेगी? वो रहेगी चंडीगढ़। अब देखिए इससे आगे देख लेते हैं कि जो टीजीटी का जो एग्ज़ाम होगा ये चंडीगढ़ में, इसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा। तो ये टू पार्ट्स में डिवाइड होगा, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए में 50 क्वेश्चंस होंगे और पार्ट बी में 100 क्वेश्चंस होंगे, यानी कि टोटल क्वेश्चंस कितने होंगे? 150 क्वेश्चंस होंगे। पार्ट ए 50 मार्क्स कैरी करेगा और पार्ट बी 100 मार्क्स कैरी करेगा, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए एक मार्क्स आपको मिलेगा। 50 मिनट्स पार्ट ए के लिए होंगी और पार्ट बी के लिए 100 मिनट्स होंगी। ये डिवाइडेड होगी, यानी कि पार्ट ए में आपको 50 मिनट्स मिलेंगी और पार्ट बी में आपको 100 मिनट्स मिलेंगी। टोटल कितनी मिनट्स होंगी? 150 मिनट्स मिलेंगी। एक नंबर के लिए, एक क्वेश्चन के लिए एक नंबर आपको मिलेगा और वन फोर्थ की इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी, यानी कि अगर आपने चार क्वेश्चन गलत किए हैं तो आपका एक मार्क्स कट जाएगा। जो मीडियम है क्वेश्चन का, क्वेश्चन पेपर का, वो क्या होगा? इंग्लिश और हिंदी दोनों, यानी कि बाइलिंगुअल रहेगा। अब आगे देख लेते हैं। देखिए जो पार्ट ए है इसमें कौन कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग, अर्थमेटिकल और न्यूमेरिकल एबिलिटी से 12 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और जो 12 मार्क्स के होंगे। इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी यानी कि कंप्यूटर साइंस से 12 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। टीचिंग एप्टीट्यूड एंड पेडागोजी यानी कि टीचिंग मेथडोलॉजी जो होती है और पेडागोजी से 12 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इंग्लिश, हिंदी और पंजाबी से 14 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, 5 इंग्लिश से, 5 हिंदी से और 4 पंजाबी से। तो 14 क्वेश्चंस इससे पूछे जाएंगे और ये टोटल कितने होते हैं? फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चंस। तो देखिए पार्ट ए में कुल कितने होंगे? 50 क्वेश्चंस होंगे। और जो पार्ट बी है वो सब्जेक्ट कंसर्न्ड होगा, यानी कि जो भी आपका सब्जेक्ट है, मैथ्स है हो सकता है, हिंदी हो सकता है, इंग्लिश हो सकता है, तो जो भी आपका सब्जेक्ट है 100 क्वेश्चंस उसके होंगे। तो ये टोटल कितने बनते हैं? 150 क्वेश्चंस बनते हैं, 50 पार्ट ए में और 100 पार्ट बी में।
तो ये हो गया। अब इसमें देखिए जो TGT science medical की जो वैकेंसी निकली हुई है उसमें कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो जोलॉजी से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, बॉटनी से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और केमिस्ट्री से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो ये इसका सिलेबस है और इस सीरीज़ में हम इसी को टारगेट करेंगे। इसके जितने भी टॉपिक होंगे उसको टॉपिक वाइज हम क्वेश्चन आंसर्स के थ्रू इसको कवर करेंगे। तो अब देखिए इसका जो पहला टॉपिक है ये है प्रोटोजोन्स। तो आज के इस वीडियो में हम प्रोटोजोन्स को टारगेट करेंगे और इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स को देखेंगे। तो चलिए let's get started. First question है, which class does the malarial parasite belongs to, यानी कि कौन सी क्लास मलेरियल जो पैरासाइट होते हैं उनको बिलोंग करती है? डाइनोफाइसी, सार्कोडिना, सिलिएटा या स्पोरोजोआ। तो कौन सी क्लास है जो मलेरियल पैरासाइट को बिलोंग करती है? तो वो है स्पोरोजोआ। कौन सी है? स्पोरोजोआ। आंसर हो जाएगा डी। सेकेंड क्वेश्चन है, protozoa are classified on the basis of locomotory organelles, shape, number of nuclei या साइज। यानी कि जो प्रोटोजोआ है उसको किस बेसिस पे क्लासीफाई किया गया है? लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स के बेसिस पे या शेप के बेसिस पे या फिर नंबर ऑफ न्यूक्लियाई यानी कि उसमें कितने न्यूक्लियाई प्रेजेंट है उसके बेस पे या फिर साइज के बेस पे। तो इसको क्लासीफाई किया गया है लोकोमोटरी ऑर्गेनेल के बेसिस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, the malignant tertian malaria is caused by Plasmodium malariae, Plasmodium ovale, Plasmodium falciparum या फिर प्लाज्मोडियम वाइवैक्स। तो मैलिग्नेंट टर्शियन मलेरिया जो है ये किसके द्वारा फैलता है? तो ये फैलता है प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, unicellular eukaryotes are grouped in Monera, Protista, Archaea या फंजाई। यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स किसके में रखे गए हैं? तो ये रखे गए हैं प्रोटिस्टा में। देखिए यूनिसेलुलर में दोनों को रखा गया है, प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स दोनों को। प्रोकैरियोट्स में कौन आता है? प्रोकैरियोट्स में आते हैं मोनेरा और यूकैरियोट्स में आते हैं प्रोटिस्टा, जो कि यूनिसेलुलर होते हैं। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following Glossina palpalis is a vector for. Glossina palpalis किसके लिए एक वेक्टर का काम करता है? फाइलेरियासिस, प्लेग, डेंगू या फिर गैम्बियन फीवर। तो ग्लोसिना पैल्पेलिस जो है ये गैम्बियन फीवर के लिए वेक्टर का काम करता है और गैम्बियन फीवर को स्लीपिंग सिकनेस भी कहा जाता है। याद रखिएगा, स्लीपिंग सिकनेस किसको कहा जाता है? तो गैम्बियन फीवर को ही कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, an important drug used for the treatment of malaria quinine, जिसको कुनैन कहा जाता है, इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम। जो मलेरिया के ट्रीटमेंट में काम आती है कुनैन, वो कहाँ से एक्सट्रैक्ट की जाती है? रेड एंट्स से, कैलिक्स ऑफ सिनेमोन से, या फिर बार्क ऑफ तुलसी से, या फिर बार्क ऑफ सिनकोना से। तो जो कुनैन है ये कहाँ से एक्सट्रैक्ट की जाती है? तो ये की जाती है बार्क ऑफ सिनकोना से।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Entamoeba gingivalis found in the buccal cavity of man causes. जो एंटअमीबा जिंजिवेलिस है ये बकल कैविटी में पाई जाती है मैन की, यानी कि ह्यूमन की, तो ये क्या कोज करती है? नो डिजीज, पायरिया या फिर ब्रोंकाइटिस या फिर अमीबिक डाइसेंट्री। तो जो एंटअमीबा जिंजिवेलिस है ये क्या कोज करता है? तो ये कोज करता है पायरिया, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Trypanosomiasis is transmitted by carrier of trypanosoma in man is, इसमें और नहीं आएगा, by carrier of trypanosoma in man is fruit fly या सीसी फ्लाई या फिर हाउस फ्लाई या फिर मे फ्लाई। ट्रिपेनोसोमियासिस जो है ये किसके द्वारा फैलता है मैन में? तो ये फैलता है सीसी फ्लाई के द्वारा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following parasites is responsible for the cause of African sleeping sickness और गैम्बियंस फीवर। कौन सा ऐसा पैरासाइट है जो अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस या फिर गैम्बियंस फीवर के लिए रिस्पॉन्सिबल है? लीशमेनिया, ट्रिपेनोसोमा, एंटअमीबा या फिर ट्राइकोमोनास। तो इसके लिए जो रेस्पॉन्सिबल है अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस के लिए वो हो जाएगा ट्रिपेनोसोमा, याद रखिएगा, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है tsetse fly is a vector for sleeping sickness, which of the following parasite transmits the infective stage. Tsetse fly जो है ये वेक्टर है किसके लिए? स्लीपिंग सिकनेस के लिए। कौन सा पैरासाइट है जो इसकी इन्फेक्टिव स्टेज ट्रांसमिट करता है? Wuchereria bancrofti, Leishmania donovani, Plasmodium falciparum या फिर ट्रिपेनोसोमा गैम्बियंस। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ट्रिपेनोसोमा गैम्बियंस, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Schüffner's dots are related to Entamoeba histolytica, leucocytes of frog, RBCs of man या फिर epithelium of the stomach of the mosquito. इसमें पूछा गया है सुफनर्स जो डॉट्स होती हैं वो किससे रिलेटेड हैं? तो ये रिलेटेड होती हैं आरबीसीज ऑफ मैन से, यानी कि मैन की जो ह्यूमन की आरबीसीज होती हैं उससे रिलेटेड है सुफनर्स डॉट्स। देखिए जो मलेरियल पैरासाइट्स होते हैं जैसे प्लाज्मोडियम वाइवैक्स और प्लाज्मोडियम ओवेल, ये कोज करते हैं सुफनर्स डॉट्स को और इसमें मल्टीपल ब्रिक्स रेड डॉट्स बन जाते हैं ब्लड के अंदर, याद रखिएगा। तो ये नहीं कहा जाता है सुफनर्स डॉट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है अमीबिएसिस और अमीबिएसिस और amoebic dysentery is caused by, यानी कि अमीबिएसिस जिसे अमीबिक डिसेंट्री भी कहा जाता है ये किसके द्वारा कोज की जाती है, यानी कि कौन सा पैरासाइट इसको कोज करता है? Trypanosoma histolytica, Entamoeba histolytica, Entamoeba gingivalis या फिर प्लाज्मोडियम वाइवैक्स।
तो देखिए जो अमीबियासिस है ये कौन कोज करता है, तो ये करता है एंटअमीबा हिस्टोलिटिका। एंटअमीबा जिंजिवैलिस क्या करता है, ये पायरिया कोज करता है और प्लाज्मोडियम वाइवैक्स जो है ये मलेरिया कोज करता है। याद रखिएगा, इसमें तो आंसर भी गिवन है, आंसर हो जाएगा B Entamoeba histolytica. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following organisms will vanish if all the ponds and puddles are destroyed. कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो गायब हो जाता है पोन्ड्स और पुडल्स। पुडल्स किसे कहा जाता है? पुडल्स वो होते हैं जो छोटे छोटे गड्ढे टाइप बने रहते हैं जिनमें पानी भरा रहता है, यानी कि पोन्ड्स और पुडल्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं तो ये ऑर्गेनिज्म भी गायब हो जाता है। कौन सा ऐसा है? प्लाज्मोडियम, ट्रिपेनोसोमा या फिर लीशमेनिया या एस्केरिस। तो प्लाज्मोडियम जो है ये पानी में ही रहता है, इसीलिए अगर पोन्ड्स, जो पोन्ड्स होते हैं या फिर पुडल्स होते हैं ये क्या हो जाते हैं, डिस्ट्रॉय अगर ये हो जाए तो प्लाज्मोडियम भी वैनिश हो जाता है, यानी कि गायब हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है in amoeba and paramecium the cell organelle for osmoregulation is, यानी कि ओस्मोरेगुलेशन के लिए अमीबा और पैरामीशियम में कौन सा ऑर्गेनेल प्रेजेंट होता है? न्यूक्लियस, बॉडी सरफेस या फिर कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल्स या फिर स्यूडोपोडिया। तो देखिए अमीबा और पैरामीशियम में ओस्मोरेगुलेशन के लिए स्पेशल स्ट्रक्चर होती है जिन्हें कहा जाता है कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है organ of defence in protozoans is statocysts, trichocysts, otocysts या फिर निमेटोसिस्ट। तो organ of defence in protozoans होते हैं ट्राइकोसिस्ट, यानी कि देखिए जो ट्राइकोसिस्ट होते हैं वो प्रोटोजोन में डिफेंस का काम करते हैं, यानी कि डिफेंसिव ऑर्गन होते हैं जो प्रीडेटर्स से उन्हें बचाने में हेल्प करते हैं। याद रखिएगा, तो आंसर हो जाएगा बी ट्राइकोसिस। तो फ्रेंड्स ये हमारे 15 क्वेश्चंस कंप्लीट हुए और नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट जो टॉपिक होगा उसको टारगेट करेंगे और उससे रिलेटेड आज थोड़े क्वेश्चन कम थे, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में जो भी नया टॉपिक होगा उससे रिलेटेड हम ज़्यादा क्वेश्चंस लेकर आएंगे। तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि नई वीडियो की अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.